Very good evening dear aspirants, welcome to Adda247. This is your mentor Saurabh Singh and I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे और आपकी प्रिपरेशन भी ज़बरदस्त चल रही होगी। एक बार कंफर्मेशन दे दीजिए कि मैं आपको ऑडिबल एंड विजिबल हूं, ताकि आज का जो सेशन है जिसमें हम डिस्कस करने वाले हैं statement and assumptions, जो कि rrb mains की एग्जामिनेशन या फिर और भी जो भी मेंस की एग्जामिनेशंस होंगी उसमें बहुत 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 ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। सबसे पहला काम ये करना है, जो बच्चे नए जुड़ेंगे उनका कर्तव्य बनता है कि वो सब्सक्राइब कर लें इसे, मतलब इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा दें। जो बच्चे इस, इस वीडियो को बाद में देख रहे हैं, मतलब कि ऑफलाइन देख रहे हैं, उनका भी यही काम है, फटाफट इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और दूसरा काम ये कर लें कि आप बेल आइकन दबा दें ताकि आपको आने वाले जो भी हमारे वीडियोस होंगे जिसमें आप मेंस की प्रिपरेशन कर सकते हैं उसके लिंक आपको पहुंच जाए, आपके वीडियो आपके पास पहुंच सके। ठीक है, चलो बहुत बढ़िया, वेरी गुड इवनिंग एवरीवन। तो आज का डिस्कशन बहुत अहम है। कल हमने डिस्कस किया था statement and course of action, उससे पहले हमने लॉजिकल reasoning को पूरा पूरा एक दिन हमने डिस्कस करके बताया कि what is logical reasoning. पूरा एक लेक्चर हमने उस पर खर्च किया कि आखिर लॉजिकल reasoning होता क्या है, इसके इंट्रोडक्शन पे। सेकंड लेक्चर हमने डिस्कस किया कोर्स ऑफ एक्शन, और आज बारी है statement and assumptions की। सो, शुरू करते हैं, बात शुरू करेंगे। uh, सबसे पहले बात करेंगे अपने बैचेस की, क्या क्या बैचेज आपके लिए हेल्पफुल जो बैचेज हैं वो आ रही हैं। सबसे पहला हमारा जो यह इन्फॉर्मेशन होगा वो होगा कि बैच। सो, ये है Champion Pro बैच जो कि reasoning स्पेशल बैच है और जो आपके मेंस के एग्जामिनेशन में आपको हेल्प करेंगी। मतलब जो भी मेंस एग्जामिनेशन होंगी, चाहे वो IBPS PO की मेंस एग्जामिनेशन हो या फिर आरआरबी की मेंस एग्जामिनेशन हो या फिर कोई भी क्लर्कियल मेंस एग्जामिनेशन हो, तमाम परीक्षाओं में ये reasoning को लेके जो सिलेबस मेंस का है, चाहे वो डेटा सफिशिएंसी हो या फिर लॉजिकल reasoning हो या फिर आपका अरेंजमेंट या पजल हो, तमाम जो सिलेबस है उसको हम लोग यहाँ पे इस बैच में कवर करने वाले हैं प्रॉपरली। ठीक है, तो ये बैच आपको कहाँ मिलेंगी? ये छब्बीस तारीख से बैच स्टार्ट होने वाली है। क्लास इसमें जो स्टार्ट होगी वो ट्वेंटी सिक्स ऑफ अक्टूबर से स्टार्ट होने वाली है। दूसरी बात ये कि इसको जाके आप कहाँ से परचेस कर सकते हैं, इसमें जो फीस जमा करेंगे आप जाके इस बैच में अपने आप को एनरोल करेंगे, वो होगा अड्डा का ऐप। अड्डा ऐप अगर आपके पास नहीं है तो इसको फटाफट आप क्या करें, प्ले स्टोर से जाके इंस्टॉल करें और उसमें जाके आप इस बैच को सर्च कर सकते हैं, वो आपको नजर आ जाएगी और अपने आप को आप एनरोल कर सकते हैं। अब मुद्दे पे आते हैं। मुद्दा ये है कि भाई आज हमें करना क्या है। आज दो काम है, दो चीजें हैं जहां ध्यान देनी है हम लोगों को। एक तो ये है कि मैं बेसिक बेसिक क्वेश्चन करना है लॉजिकल reasoning के, इन द सेंस कि आपके जो अजम्पशन चैप्टर है उसका बेसिक क्वेश्चन करना। बेसिक पहले बेसिक क्वेश्चन करेंगे हम लोग, मतलब कि जो एबीसीडी सिखाएगा हमें किसका, एजम्पशन चैप्टर का। और दूसरा काम वो करेंगे हम लोग कुछ सवाल, ये जो है ना ये बहुत अहम काम करने जा रहे हैं हम लोग आज। एजम्पशंस पढ़ेंगे, साथ ही साथ उस एजम्पशंस का जो प्रीवियस ईयर पेपर में सवाल देखा गया है, प्रीवियस पेपर में आपको देखा गया सवाल, उसको भी डिस्कस करने वाले हैं। किस किस चीज का, IBPS PO और एसबीआई पीओ का जो मेंस एग्जाम रहा है सोलह में, सत्रह में, अठारह में, उनके सवालों को हम यहाँ डिस्कस करने वाले हैं आज के इस सेशन में। तो दोनों चीजें बहुत इंपॉर्टेंट हैं। So of course it is useful for NTPC aspirant as well, it is useful for NTPC aspirant as well. ठीक है, ओके।
हाँ चलो आगे बढ़ते हैं। सो, uh, पहले तो एक होमवर्क क्वेश्चन डिस्कस करेंगे हम लोग। कल हमने आई थिंक डिस्कस किया था कोर्स ऑफ एक्शन, और उसमें डिस्कस आपको दो होमवर्क क्वेश्चन दिया था मैंने, आपको दो क्वेश्चन होमवर्क के तौर पे दिया था। कोर्स ऑफ एक्शन और अजम्पशन में डिफरेंस क्या है वही बताऊंगा आपको मैं। कोर्स ऑफ एक्शन का मतलब होता है समस्या दी होगी आपके पास और कुछ सॉल्यूशंस दिए होंगे, आपको उस समस्या का समाधान करना है। आपके पास एक लिस्ट दिया होगा कि भाई इनमें से कौन कौन से बेस्ट सॉल्यूशन हो सकते हैं। You will have to find the best solution out of the given list, right? So let's move forward, let's talk about the homework question. ये आपका एक सवाल था जो आपको मैंने होमवर्क के तौर पे दिया था कल की क्लास में, और इसमें लिखा गया था, statement के तौर पे बताया गया था कि Central Bureau of Investigation, that means CBI, receives the complaint of an officer taking bribe to do the duty of uh, he supposed to do. मतलब कि एक सीबीआई के पास एक कंप्लेंट पहुंचा है जिसमें बताया जा रहा है कि सीबीआई uh, को एक इन्वेस्टिगेट जो भी एक ऑफिसर था उसको ड्यूटी जो नॉर्मली करना चाहिए था उस ड्यूटी के अलावा, मतलब कि उस ड्यूटी के, के एवज में उसने क्या किया है, ब्राइब लिया है। तो ये ऑफ कोर्स ये क्या है, समस्या है, इसका समाधान क्या हो सकता है, तो सीबीआई को क्या एक्शन लेना चाहिए, ये आपके पास यहाँ दो दो बातें लिखी गई हैं। एक बार थोड़ा सा मुझे लग रहा है कि ये हल्का सा स्क्रीन कट रहा है, तो थोड़ा सा इसको देख लीजिएगा एक बार। हाँ, थोड़ा सा लगता है विजिबिलिटी में इशू होगा, ठीक है, उसको मैं ठीक करा दे रहा हूँ, चलो ठीक है। तो पहला यहाँ पे कोर्स ऑफ एक्शन दिया गया है कि CBI should try to catch the officer red handed and then take a strict action against him. मतलब यहाँ पे स्ट्रिक्ट एक्शन लेने कहा गया है, कब? क्योंकि देखो मसला ये है ब्राइब का, और ऑफ कोर्स जो ड्यूटी उसको दी जाती है कि भाई आप एक ये ड्यूटी करो, उसके जब उसने ब्राइब लिया है तो पहला जो है कोर्स ऑफ एक्शन ठीक है, मतलब रेड हैंडेड पकड़ने की बात की जा रही है। अभी हम इसको पॉइंट आउट करते हैं और आगे बढ़ते हैं, सेकंड को पढ़ते हैं यहाँ पे क्या लिखा गया है। CBI should wait for some more complaints about the officer to be sure about the matter. Of course देखो ऐसा है कि सीबीआई के पास उसके ही ऑफिसर का ब्राइब लेने का चार्ज लगा है, that means कि जाहिर सी बात है बहुत ही सीरियस ऑफेंस है यहाँ पे। तो सीरियस ऑफेंस तो पहला तो यहाँ बिल्कुल सही है कि उसको रेड हैंडेड पकड़ने की बात की जाए, सिर्फ उसके इस किसी भी इस तरह के कंप्लेन पे उसको हम उस पर हम नहीं चला सकते, केस नहीं चला सकते, ना ही उसको हम पनिश कर सकते हैं, ना ही उसके उसके एवज में हम कुछ स्ट्रिक्ट एक्शन ले सकते हैं। अब जाहिर सी बात है जब हमारे पास उसके पास रेड हैंडेड पकड़ा जाएगा, यहाँ पे इसने मेंशन किया गया है रेड हैंडेड पकड़ने की बात की गई है, of course that is very much feasible. तो फर्स्ट is okay. Second कह रहा है CBI should wait for some more complaints. नहीं, आप कंप्लेन का वेट करना is not a good thing कि आप कंप्लेन का वेट कीजिएगा, ये तो गड़बड़ है, this is not a solution, this is not a solution, only first is a good solution. तो पहला यहाँ पे परफेक्ट आंसर होगा आपका first, only first is the best course of action of the given question, given statement, right? Very good. आवाज की इशू है क्या? आवाज ओके है ना? Voice is low, no I don't think voice is low, voice would be perfect. एक बार मैं फिर भी चेक कर बोल देता हूँ, अपनी टीम से चेक कर लें।
ठीक है, चलिए सो मूव करते हैं आगे। क्वेश्चन नंबर सेकंड, ये भी आपका होमवर्क क्वेश्चन था। इसमें लिखा गया है कि cellphone users have found that tariff plan are not as attractive as promoted by telecom companies and complain to complain to regulatory authority about the same. मतलब कि जो वादा किया गया था किसके द्वारा, टेलीफोन सेलफोन कंपनीज के द्वारा। एक होता है सेलफोन कंपनी ने जो टैरिफ प्लान के बारे में बताया कि भाई ये आकर्षक टैरिफ प्लान आपके लिए है, इतने फीस, इतना अपने इतने प्राइस में आपको ये टैरिफ मिलेगा, और वो चीज़ नहीं की गई किसके द्वारा, उस सेलफोन कंपनीज के द्वारा। तो जो जो कस्टमर्स हैं उन्होंने क्या किया है, रेगुलेटरी अथॉरिटी के पास इन्होंने कंप्लेन किया है। तो ऑफकोर्स एक समस्या है, इसका समाधान क्या हो सकता है? तो यहाँ पे अभी रेगुलेटरी जो अथॉरिटी है उसको क्या करना चाहिए, तो कोर्स ऑफ एक्शन फर्स्ट कह रहा है the regulatory authority should direct telecom companies for the transparent on the tariff structure. Of course ये डायरेक्शन दिया जाना चाहिए। तो पहला यहाँ पे बिल्कुल कोर्स, सही कोर्स ऑफ एक्शन है। मसला ये है कि टेलीकॉम कंपनीज को क्या करना चाहिए, regulatory authority should direct telecom companies to be transparent on the tariff structure of the plans. Of course ये पहला बिल्कुल परफेक्ट है, क्योंकि भाई ऑफ कोर्स एक जो जैसे हमारे पास अभी इंडिया में क्या है, जो ट्राई है, T R I T R A I, तो वो जो है उसको, वो यहाँ पे रेगुलेटरी अथॉरिटी है यहाँ पे, तो उसको क्या करना चाहिए, डायरेक्शन देना चाहिए, भाई साहब आप जो भी टैरिफ दिखाते हो बताते हो उस पर आप अडिग रहो, क्लियर रहो। तो पहला एक सही कोर्स ऑफ एक्शन है। Second, the government should restrict the number of telecom companies operating in the country. नहीं, रेस्ट्रिक्शन आप नहीं डाल सकते इसी पे, आप रेस्ट्रिक्शन नहीं डाल सकते इस तरीके का, भाई आप, आप इतने सारे कंपनी नहीं होने चाहिए, इस ये आपका सही सॉल्यूशन नहीं है बिल्कुल। तो फर्स्ट आपका परफेक्ट यहाँ पे ट्रू सॉल्यूशन है, ठीक है। I hope you are getting the idea. This was the homework question और आपके तरफ से लगभग लोगों ने सही सही आंसर दिया था। बाकी हम मूव करते हैं आज के जो महत्वपूर्ण टॉपिक है उस पर बात करेंगे हम लोग, और वो टॉपिक है आपका statement and assumptions, ठीक है। सो statement एजम्पशंस का बेसिक कॉन्सेप्ट पे बात करेंगे। आज हमारी चर्चा जो है इस इस टॉपिक पे प्रॉपर्ली रहने वाली है, और ये टॉपिक पूरे लॉजिकल reasoning का सबसे महत्वपूर्ण चैप्टर है। लॉजिकल reasoning के अंतर्गत आने वाले जितने भी लिस्टेड टॉपिक हैं, चाहे वो कोर्स ऑफ एक्शन है, वो एजम्पशंस है, वो आर्गुमेंट है, या कोई और भी टॉपिक है, उन सभी टॉपिक में एजम्पशंस का जो रैंक कह सकते हैं मेरे हिसाब से वो सबसे ऊपर रहना चाहिए। जस्ट because कि थोड़ा सा कॉम्प्लिकेशन यहाँ पे ज़्यादा रहता है, सोचने में परेशानी आती है, ठीक है ना, एग्जैक्टली। सो uh, सबसे पहली बात, मैंने एग्जाम्पल भी दिया था आपको इसमें, एजम्पशंस का हिंदी अनुवाद अगर करेंगे तो उसका मतलब होता है पूर्व अनुमान या फिर पूर्व धारणाएं कहते हैं इसे हम लोग, पूर्व धारणा है ना, पहले से जो अनुमान लगा लेते हैं आप, कोई भी एक्शन होने वाला है उस एक्शन से पहले उसके बारे में, कोई भी इवेंट होने वाला है, कोई भी एक्शन होने वाला है, उससे पहले उसके बारे में सोच पाने की क्षमता को जनरेट करना या फिर उसको उस एक्शन को लेना, वो हमारा क्या होता है, पूर्वानुमान होता है, ठीक है। जैसे हम बाइक चला रहे होते हैं और हम जो ब्रेक अप्लाई करते हैं, मैंने एग्जांपल दिया था ये वाला आपको क्लास में, बाइक चला रहे हैं, ब्रेक अप्लाई करते हैं, अगर कोई सामने आ जाता है तो कितना अमाउंट ऑफ फोर्स हम जनरेट कर रहे हैं वहाँ पे, दैट मैटर्स। वो जो मैटर हमारा है, जो दिमाग के अंदर कैलकुलेशन चल रहा है, that is all about assumptions. आप यहाँ पढ़ाई कर रहे हैं, आपका एजम्पशंस ये है कि अगर इस चैप्टर को पढ़ते हैं हम लोग तो मेंस की परीक्षा में हमें अच्छे मार्क्स मिलेंगे। ये आपका एजम्पशंस है जो आपको पुश कर रहा है इस क्लास को अटेंड करने के लिए। ये सिंपल सी बात है। दैट मीन्स एक पूरी हमने जब समराइज करी थी तो मैंने एक बात कहा कि भाई जो एजम्पशंस होता है वो कुल मिला के हमारा जो लाइफ है, जो ह्यूमन लाइफ, जो हमारा लाइफ है, वो टोटली हमारे एजम्पशंस पर निर्भर करता है। अगर हमारे पास एजम्पशन अच्छा लेने का क्षमता है तो हम अच्छा लाइफ जी, मतलब उसका हमारा एक्सपीरियंस अच्छा है, हमारा जो पास्ट एक्सपीरियंस है पूरा लाइफ डिपेंड कर रहा होता है। सो, एक और बात कह सकते हैं यहाँ पे हम लोग कि assumptions depends upon the past experience, ठीक है ना। तो ये कथन एवं पूर्व धारणाएं, ये बातें होंगी। अब मैं यहाँ पे एक बात कहूंगा, आप सभी को इस बात को ध्यान में रखना होगा सवाल सॉल्व करते समय, ठीक है ना। हाँ, assumptions depend upon the past experience from champion 2.0, very good <laughs> ठीक है। तो अब दूसरी एक बात मैं और जोड़ूंगा यहाँ पे कि जब हम सवाल कर रहे होंगे, सवाल में क्या होगा कि मान लो statement आपके पास यहाँ गिवन होगा, कुछ भी statement गिवन होगा, बहुत ध्यान समझना इस बात को, बिकॉज ये सबसे परेशान में परेशानी में डालने वाला चैप्टर होता है statement एजम्पशंस। यहाँ पे फर्स्ट मान लो एजम्पशन दिया गया है, यहाँ पे सेकंड एजम्पशन दिया गया, कुछ भी हम कैसे तय करेंगे, why this topic is different, the reason is statement जो भी गिवन होगा आपके सामने, जो भी statement गिवन होगा, statement के बाद सोचना हमारा काम नहीं है, ध्यान रखिएगा। statement के बाद विचार करना, statement के बाद क्या होगा इस बारे में सोचने का जो क्षमता जनरेट करना है, इसको एजम्पशंस नहीं कहते हैं हम। statement जो भी इवेंट बताएगा आपको, जो भी एक्शन देगा यहाँ पे किया हुआ, उसके पहले क्या हुआ होगा इसके बारे में सोचने का जो काम है वो हमारा कौन करेगा, एजम्पशंस करेगा, ठीक है। सो यहाँ पे सबसे मान लो हम इसको हम पूरा एक डेफिनेशन के तौर पे हम लेके चल रहे हैं, और यहाँ पे एक डेफिनेशन टाइप, डेफिनेशन नहीं मतलब एक प्रॉपर एक सेंटेंस लिख बोलूंगा अभी मैं, उसको आपको इसके लिख लीजिएगा। बोलूंगा कि जो आपका जो <clears throat> कौन से एजम्पशंस होंगे इसको हम ट्रू कर सकते हैं, मतलब कि which assumption will be treated as a true assumptions. So only those assumptions will be treated as a true assumptions on which are given statement is dependent. मतलब कि जिस पर हमारा वही एजम्पशन सही माना जाएगा जिस पर हमारा कथन निर्भर करता होगा। अमूमन होता क्या है, कंक्लूजन हमारे कथन पर निर्भर करता है, कोर्स ऑफ एक्शन हमारे कथन पर निर्भर करता है, आपका इन्फेरेंस हमारे कथन पर निर्भर करता है, ये सारी चीजें आपके कथन पर निर्भर करती हैं। एजम्पशंस में उल्टा खेल है यहाँ पे। एजम्पशन का मतलब होता है कि एजम्पशंस पर हमारा कथन निर्भर करना चाहिए, एजम्पशंस पर, गिवन एजम्पशंस पर हमारा कथन अगर निर्भर कर रहा है तो वो हमारा एजम्पशन सही है। अमूमन हर एक चैप्टर में क्या होता है, ये चीजें अलग होती हैं। statement के बाद के बारे में विचार करते हैं हम लोग, कोर्स ऑफ एक्शन है आपका, कंक्लूजन चैप्टर है, या फिर आपका इन्फेरेंस है, या फिर कुछ भी और भी टॉपिक है, आर्गुमेंट टॉपिक है, सभी statement के बाद होते हैं। लेकिन यहाँ पे क्या होगा एजम्पशंस के बारे में कि भाई only those assumptions will be treated as a true assumptions upon which are given statement is dependent. तो this particular point is very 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 much important. So you just keep keep this point in your notebook, just आप इसको लिख लीजिएगा ताकि आपको हेल्प मिल पाए, ठीक है।
चलिए, हाँ, इसमें रिवर्स होता है, एग्जैक्टली, बहुत सही बोल रहे हैं आप। तो इसलिए यहाँ पे इस पॉइंट को समझिएगा, सिर्फ वही सही होंगे जो इस, जिस पर ये निर्भर करेगा। यहाँ पे, यहाँ पे इस पर अगर हमारा कथन निर्भर करता है क्या, तो बस हमारा सही है वो एजम्पशंस। इस बात को ध्यान में रखते हुए कुछ सवाल करते हैं, और सवाल करना जरूरी भी है क्योंकि जब, जब तक हम सवाल नहीं करेंगे तब तक शायद चैप्टर को अच्छे समझ नहीं पाएंगे। तो पहला सवाल आपके स्क्रीन, स्क्रीन पे रख दिया हूँ। यहाँ पे पहला सवाल लिखा गया है, अ, दो यहाँ पे एजम्पशंस लिखे गए हैं, उससे पहले statement लिखा गया। statement लिखा गया, why don't you go to the court if the employer does not pay you the provident fund contribution. कोई इंसान किसी दूसरे इंसान से कह रहा है, क्या कह रहा है, ठीक है ना, हाँ, कह रहा है कि भाई why don't you go to the court, मतलब कि कोई इंसान शायद एक्स एक पर्सन है जो वाई को कह रहा है, शायद ऐसा कुछ एक दो लोग हैं आपस में, कोई एक पर्सन दूसरे को सजेशन दे रहा है कि भाई आप, आप एक काम करो, आपका अगर जो एम्प्लॉयर है, इन द सेंस आपका जो ऑर्गेनाइजेशन है, जो कंपनी जहां पे आप काम करते हो, अगर वो आपको आपका प्रोविडेंट फंड नहीं दे रहा, पीएफ नहीं दे रहा है, जबकि उस पर हक है आपका, तो आप कोर्ट क्यों नहीं जाते? ये statement है, मतलब ये कथन है। इस एक्शन से पहले ये जो बातें हो रही हैं, इस बातों से, इस, इन बातों से पहले दिए हुए बातों में से कौन सी बात, चाहे ये वाली बात हो या ये वाली बात, इनमें से कौन कौन सी बातें इससे पहले होंगी, मतलब इससे पहले एग्जिस्ट करती हैं ताकि ये बात कही जा पा रही है, मतलब ये वाली बात है हमें सोचनी है। That means कि only will have to find those sentences, those points here जिस पर हमारा ये एक्शन जो कि भाई आप कोर्ट क्यों नहीं जाते या फिर वो एक दूसरे को सजेशन दे रहा है वो क्यों नहीं एक्सेप्ट कर रहे हैं, तो इसको बात करते हैं यहाँ पे। Court can intervene in the matter of dispute between the employer and employees. यहाँ पे जो आंसर मिल रहा है मुझे यहाँ पे बोथ करेक्ट, कुछ लोग कह रहे हैं फर्स्ट, कुछ लोग कह रहे हैं uh, uh, कुछ लोग फर्स्ट कह रहे हैं, कुछ लोग सेकंड कह रहे हैं, कुछ लोग बोथ कह रहे हैं। चलिए देखते हैं करेक्ट आंसर क्या है यहाँ पे। Uh, कह रहे हैं भाई why don't you go to the court if the employer does not pay you the provident fund contribution. आपका यहाँ एजम्पशन पहला लिखा हुआ है, court can intervene in the matter of dispute between employer and employees. मतलब कि जो कोर्ट होता है, जो कोर्ट है, कचहरी है, वो न्यायालय है जिसको हम बोलते हैं, वो इन मैटर्स में एम्प्लॉइज मतलब कि जो एम्प्लॉय हैं और जो एम्प्लॉयर है, मतलब जो नौकरी देता है और जो नौकरी करता है, उनके बीच के जो मामले हैं उसमें दखल देने का हक न्यायालय के पास है। ऑफ कोर्स ये हक है तब तो इसने कहा कि कोर्ट क्यों नहीं चले जाते हो, मतलब कि ऑफ कोर्स इस बात से पहले ये बात होती है, मतलब कोर्ट के पास ये हक है तभी किसी ने सजेशन दिया है कि ऐसा करो। बात समझ में आ रही है? तो पहला तो भाई बिल्कुल एग्जिस्ट करेगा। सेकंड की बात करते हैं, it is obligatory for the employers to pay the provident fund contribution to the employees. मतलब कह रहा है कि भाई ये बिल्कुल इंपॉर्टेंट है, मतलब कि अनिवार्य है कि आप एम्प्लॉय अगर हैं, एम्प्लॉयर अगर हैं तो आपको अपने एम्प्लॉय को पीएफ देना है, उनका हक है वो आपको देना है, मतलब इट इज ऑब्लिगेटरी, मतलब ये अनिवार्य है और बहुत क्लियर है कि आपको देना पड़ेगा। ऑफ कोर्स अगर कोई कोर्ट तक पहुंचने की बात कर रहा है, मतलब उसका वो राइट है तब तो, और उसको नहीं मिल रहा है तब तो कोर्ट जाने की बात हो रही है। That means कि ऑफकोर्स यहाँ पे क्या है, वो दोनों ही क्या है, बिल्कुल क्लियर एजम्पशंस हैं। इस, इस कथन से पहले दोनों बातें एग्जिस्ट करती हैं तब ये कथन आया है, ध्यान रखिएगा। That means कि बोथ यहाँ पे फॉलो करेगा, बोथ फॉलोज।
और यहाँ पे इम्प्लिसिट शब्द का इस्तेमाल किया जाता है, इम्प्लिसिट, तो यहाँ पे दोनों ही इम्प्लिसिट कर रहे होंगे, तो यहाँ पे क्या आंसर होगा, बोथ। कुछ लोगों ने फर्स्ट कहा है वैसे, लेकिन correct answer will be both. चलिए आगे बढ़ते हैं। So you will have to know understand the assumptions में बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। मतलब मैं बोलूंगा अभी, ये तो मैं फिलहाल अभी जो आपका IBPS PO level है अभी उससे मैं नीचे लेवल पे चल रहा हूँ लेके आपको, लेकिन मैं नहीं चाहता हूँ कि अचानक से मैं आपके सामने आ, मतलब सीधा टफ सवाल ही रख दूँ। तो ऑफकोर्स मैंने बेसिक सवाल लिया है अभी, लेकिन हाँ दो तीन सवाल के बाद ही मैं आपके सामने एक प्रीवियस ईयर पेपर रखूंगा ताकि आपको समझ में आए कि सवाल किस लेवल तक जाता है और कैसे कैसे पैसेज रखे जाते हैं वहाँ पे और किस तरह का इस्तेमाल किया जाता है लैंग्वेज का। ठीक है, आगे बढ़ता हूँ। क्वेश्चन नंबर सेकंड आपके स्क्रीन पे है और इसमें कहा गया है use our product to improve memory of your child. It is based on natural herbs and has no harmful side effects. An advertisement of a pharmaceutical company. मतलब कि एक फार्मास्यूटिकल कंपनी है, उसने अपने एक प्रचार में, मतलब कि एडवर्टीजमेंट में उसने दावा किया, उसने कहा है कि आप अगर अपने बच्चों का मेमोरी तेज करना चाहते हैं तो क्यों नहीं हमारा प्रोडक्ट इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि हमारे प्रोडक्ट जो है वो साइड इफेक्ट नहीं है उसमें। समझ रहे हैं हम लोग इस मतलब <clears throat> वैसे हमारे कंट्री में खास तौर पर ऐसा है कि हम लोग बहुत इमोशनली वो हो जाते हैं कि हाँ भाई अगर ऐसा है तो ठीक है कर लेते हैं इसको, ऐसा नहीं करना चाहिए वैसे वैसे खैर। Use our product to improve memory of your child. It is based on natural herbs. उसने टर्म कैसा इस्तेमाल किया, natural herbs and has no side harmful side effects. ठीक है ना, ये एक एडवर्टीजमेंट है फार्मास्यूटिकल कंपनी का। अब एजम्पशन पहला, इस इस कथन से इस कथन से पहले क्या ये बातें हुई होंगी, क्या ये बातें एग्जिस्ट करेंगी इस कथन से पहले, हमें इसको चेक करना। बस ये जजमेंट करना अगर आ गया तो आपका एजम्पशन बहुत अच्छा हो जाएगा ये चैप्टर। अभी पहला कह रहा है, पहला एजम्पशन कहता है people generally opt for a medical product which is useful and has no harmful side effect. Simple सी बात समझिएगा, ऑफ कोर्स ये बात अगर एग्जिस्ट करती है तब तो इसने कहा है ऐसा कि भाई ये सब जो टर्म इस्तेमाल किया गया नो हार्मफुल साइड इफेक्ट्स, इसका मतलब ये क्लियर है ना कि लोग क्या ऐसा मानसिकता है कि वो चाहते हैं कोई यूजफुल प्रोडक्ट भी हो, साथ ही साथ उसका साइड इफेक्ट भी ना हो। तो ऑफकोर्स पहला तो यहाँ बिल्कुल क्लियर एजम्पशंस है। दूसरी की बात करते हैं, Improving memory of child is considered as important by many parents. Of course बहुमत जो पेरेंट्स हैं या फिर बहुत संख्या में ऐसे अभिभावक हैं, पेरेंट्स हैं, जिनको लगता है कि उनके बच्चों का मेमोरी अच्छा हो तो बहुत मजा आ जाए, बहुत अच्छा हो जाएगा। ऑफ कोर्स ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, बहुत अच्छा इंपॉर्टेंट बात माना जाता है इस चीज को। That means of course ये इस बात का ध्यान में रखा गया तभी तो इस बात का इस तरह से एडवर्टाइजमेंट किया गया। To use our use our product to improve the memory of your child. That means इस सेंटेंस का मतलब क्या है, that means people की डिमांड है। लोग कई बार कहते हैं यार ऐसा एडवर्टाइजमेंट क्यों बनाया है, असली में वो एडवर्टाइजमेंट ऐसा इसलिए बनाया है because आप उसको देखते हो। तो समझ रहे हैं, बहुत सारे लोग कहते हैं कि यार मतलब मैंने रिसेंटली बता रहा हूँ मैं एक कहानी कि मतलब कोई एक बहुत ही वाहियात सा कोई TV actor, not TV actor also, मतलब बस सेंसेशन uh, कह सकते हैं आप, जिसको लोग बेवकूफ़ टाइप बोलते भी हैं। लेकिन फिर मैं उस पर्सन से पूछा भाई क्यों देख रहे हो, तो उन्होंने कहा कि हंसी आता है देख के। तो हमने कहा आप हंसी हंसी में आप क्या कर रहे हैं, इसको आप स्टार बना रहे हैं, चाहे वो निगेटिव पॉइंट ही है, लेकिन स्टार बन तो रहा है, दुनिया के सामने तो आ रहा है, एक व्यूज़ तो बढ़ रहा है उसके सामने। तो ऐसी हंसी आने के लिए मत देखा कीजिए ना, मतलब ये तो प्रॉब्लम है, यही तो सबसे बड़ा प्रॉब्लम है इस सोशल मीडिया का, या फिर ये जो आजकल डिजिटल इंडिया है या डिजिटल पूरा दुनिया चल रहा है, इस डिजिटल एरा का सबसे बड़ा नुकसान ये है कि इसमें निगेटिव चीज़ें ज़्यादा चल रही हैं। एक बंदा है जो गाली गलौज करके कहाँ से कहाँ पहुँच गया है, यंगस्टर है, सिंसनाटे ऐसे कुछ नाम है उसका, मैं पूरा नाम नहीं लूंगा, आगे बढ़ते हैं, है ना। <clears throat> राइमिंग से आप पकड़ लीजिएगा, आगे बढ़ता हूँ। थर्ड यहाँ पे है, <clears throat> okay, so let's talk about the next question. अगला सवाल कह रहा है कि the government has made an appeal to all the citizens to honestly pay income tax and file returns reflecting the true income level to help the government to carry out the developmental developmental activities. मतलब ये कि uh, सरकार ने कहा है कि भाई uh, आप एक अपील किया है पूरी जनता से, सिटीजन से, कि आप प्लीज़ ऑनेस्टली आप लोग कीजिए इस चीज़ का, मतलब ऑनेस्टली आप इनकम टैक्स भरिए और रिटर्न फाइल कीजिए ताकि आपका जो पैसा है वो देश के प्रगति में लगाया जा सके। मतलब इनकम टैक्स भरिए, मतलब कुल मिला के ये बात है। Assumptions, people may now start paying more taxes in in response to the appeal. लोग अधिक अधिक टैक्स भरने लगेंगे। अरे भाई ये यहाँ पे एक सेंटेंस के बात समझिएगा, बात बता बात <laughs> ठीक है, यहाँ बात समझिएगा, बात क्या कह रहा है। People may now start paying more taxes. इस मोर वर्ड को अगर यहां लिखता ना, more people may now start paying taxes, तो ये सही होता। बात समझिएगा, बहुत बहुत एक एक वर्ड क्या कर सकता है। कह रहा है लोग जो है ना ज्यादा टैक्स पे करने लगे। अरे भाई जो टैक्स जिस स्लैब में आएगा वही टैक्स पे करेगा कि नहीं भैया दस परसेंट और ले लो मेरी तरफ से, क्या बात कर रहे हो। तो जिस टैक्स स्लैब में आएगा इंसान वही भरेगा ना। तो पहला तो यहाँ पे गड़बड़ है, मतलब पहला is not a true assumption कि लोग ये मतलब intention of the government is not that कि गवर्नमेंट ने इसलिए अपील नहीं किया कि आपको भावुक करके आपका पांच परसेंट और आपकी तरफ से इनकम टैक्स ले ले, उसका ये कहना नहीं है। आपने कहा कि भाई जो भी आपका बनता है, आप जिस स्लैब के अंदर आते हो उस स्लैब वाला इनकम टैक्स तो भर दो, मतलब वो ये कह रहा है, उसके हिसाब से आप रिटर्न भी फाइल कर लो। मतलब ये सब कह रहा है कि भाई आप अपना ईमानदारी से टैक्स भरिए, बस इतना ही बोला गया, ताकि आपका पैसा जो है देश के विकास में, देश के प्रगति में लग सके। तो यहाँ पहला कह रहा है people may now start paying more, this particular more word made this particular first assumptions as wrong assumptions. ठीक है, पहला इसलिए रॉन्ग हो जाएगा। दूसरा, the total income tax collection may considerably increase in the near future. Of course, this is this is the assumptions of the government also. Government अगर अपील कर रही है तो ये सोचते हुए कर रही है कि अगर मैं अपील करूंगा तो शायद कुछ लोग तो बढ़ेंगे, मतलब ऑफ कोर्स ये इंक्रीज तो करेगा करेगा। That mean second is the properly true assumptions. तो ऑफ कोर्स दूसरा जो है बिल्कुल ट्रू है, परफेक्ट है, यही डिमांड अपना है गवर्नमेंट का, ठीक है ना। चलिए, सो I think इंग्लिश नहीं, अब देखो मैं समझा दे रहा हूँ, देखो हर सवाल को अब देखो अभी इससे इसके बाद जो सवाल आएगा उसमें तो और भी हिंदी में होगा ही नहीं सवाल, बिकॉज अभी तो सवाल का लेंथ बढ़ेगा। कई बार क्या होता है सवाल का लेंथ इतना बड़ा होता है कि उसको हिंदी में कन्वर्ट कर पाना, उसमें उस पर सेम स्क्रीन पर रख पाना मुश्किल है, और दो दो स्क्रीन पर रखने से कोई फायदा है नहीं। खैर आगे बढ़ता हूं मैं। सवाल नंबर तीन क्लियर हो गया। सवाल नंबर चार देखिए, अब यहाँ पे ये सवाल जो है एसबीआई PO mains का सवाल है और एजम्पशन का सवाल है। बहुत बेहतरीन, बहुत इंपॉर्टेंट होगा आपके लिए सवाल, ठीक है ना। एसबीआई PO mains 2017 का पूछा हुआ सवाल है, मतलब कि बिल्कुल पूछा हुआ सवाल आपके सामने है। So please try to answer the question, मतलब एक बार खुद से ट्राई कीजिए, पहले पढ़िए, समझिए। सवाल हिंदी में नहीं है उसके लिए क्षमा, लेकिन मसला यह है कि सवाल हिंदी में रख भी नहीं पाऊंगा मैं, रख पाता मतलब अगर स्पेस होता तो मैं रख दिया होता। सो, फिलहाल एक ही लैंग्वेज में यहाँ रखा जा सकता है सवाल को, तो मैं थोड़ा साइड हो जाता हूँ सवाल को, ट्राई कीजिए सवाल को सॉल्व करने का। Sakshi Kiran is saying, sir, could you please suggest it is good idea to watch and learn from all videos related to banking irrespective of clerk or mains or bank type? I am preparing for IBPS clerk, please tell sir. Uh, Sakshi, my suggestion would be, no doubt I will I will get one uh, viewer less after after this suggestion, but uh, मेरा सजेशन यहाँ पे यही है कि आप जिस एग्जाम को फोकस कर रहे हो, जैसे कि आपको IBPS क्लर्क की, के बारे में फोकस कर रहे हो, तो सबसे पहले सिर्फ IBPS क्लर्क के बारे में ही फोकस करो आप, उसमें मेंस के बारे में विचार मत करो। ऑफ कोर्स थोड़ा थोड़ा मेंस अभी गैप है तो अभी आप कुछ चैप्टर्स जैसे अभी अब चल रहा है ये चीज़, तो आप हो सकता है पढ़ के रख लो, अच्छी बात है, बुरा नहीं है, लेकिन मैं कहूँगा कि इसे आपका IBPS क्लर्क ही आपका टारगेट है, तो जस्ट आप उसका सिलेबस को कंप्लीट कीजिए, एक बैच, एक प्रॉपर बैच पकड़िए और उस बैच को लेकर प्रॉपर प्रैक्टिस कीजिए और देखिए क्या आप 80 नंबर, जो आपका 100 नंबर है उसमें से क्या 80 अटेम्प्ट कर पा रहे हो क्या, क्योंकि क्लर्कियल के पेपर में 80 अटेम्प्ट तक पहुंचना बहुत जरूरी है। अगर अपने आपको चाहते हो कि आप मेंस तक, सिर्फ मेन क्लर्क के एग्जाम में सबसे कठिन है आपका प्री एग्जामिनेशन। प्री में आप थोड़ा सा भी लैग करेंगे आप एग्जाम से बाहर हो चुके होंगे, ध्यान रखिएगा। सो क्लर्क के एग्जाम में ट्राई कीजिए कि आप मैक्सिमम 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 क्वेश्चन करें, आप जहां तक पहुंच सकते हैं, रफ्तार जितनी बढ़ा सकते हैं बढ़ाइए, ठीक है। So maximum people have started answer the question. तो ऑफ कोर्स यहाँ पे डी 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 बहुत सारा लोग कह रहे हैं, यहाँ पे D is the correct answer, कुछ लोग सी भी कह रहे हैं, कुछ लोग डी भी कह रहे हैं, आप भी आंसर देख सकते हैं। So please explain in English. Of course Narasimha, of course I will try to explain both the languages, English as well as Hindi. So I have written the question in English language so that you can read the uh, question properly and you can answer the question. Uh, I will try to elaborate the things in English as well. So चलते हैं, वैसे I think answers मिल चुका होगा आपका। ओके, सो <clears throat> अभी गैप है तो आप मेंस पढ़ लो, जिनको मेंस लोग अभी टारगेट कर रहे हैं थोड़ा बहुत मेंस का आइडिया लेके यहाँ से रख लो, लेकिन हाँ आपका मेन फोकस होना चाहिए भाई मॉक लगाने पे। अगर आपका सिलेबस कंप्लीट है, किसी भी बच्चे का अगर सिलेबस कंप्लीट है प्री लेवल का, अगर उसने आरआरबी का पीओ प्री दिया है, अगर आरआरबी का क्लर्कियल प्री दिया है, IBPS का पीओ प्री दिया है, तो फिर उसको अलग से अब पीओ के लिए कुछ दिमाग नहीं लगाना, उसको क्या करना है सिर्फ मॉक लगाते रहना डेली और मेंस के पीछे सीरियसली काम करना, सीरियसली काम करो मेंस के पीछे, और क्लर्क के लिए क्या करो आप मॉक लगाते रहो, बस ये स्ट्रेटजी लेके आगे बढ़ सकते हो, आराम से बढ़ो, अच्छा करोगे।
सवाल पढ़ते हैं यहाँ पे। चौथा सवाल जो है वो S B I P O mains 2017 का सवाल है। पढ़ते हैं statement क्या कह रहा है। कह रहा है गवर्नमेंट हैज अपील्ड। अब देखो मैं जानबूझ के सवाल को कैसे प्लेस किया हूँ, पिछला सवाल अपील वाला, फिर सवाल अपील वाला, ताकि आपको एक कनेक्शन जुड़ पाए यहाँ पे सवाल में। The government has appealed all the citizen to use potable water judiciously as there is, uh, uh, as there is an acute shortage, uh, in supply. Excessive use may lead to the huge scarcity in the future months. Uh, which of the following assumption is implicit in the above statement? An assumption is something supposed or taken for granted. ये सारी बातें लिख दी जाती हैं परीक्षाओं में, आपको उससे मतलब नहीं है क्या क्या उसके बाद लिखा गया, मेन मसला यहाँ तक आपका है। तो कथन बहुत बड़ा नहीं है, कथन बहुत सिंपल सिंपल सा ही है और आप उसको आराम से आंसर भी कर सकते हैं। ठीक है, चलिए पहला कह रहा है people may ignore the appeal. एक सब सब सिंपल बात समझिएगा, अगर ये अपील की गई है गवर्नमेंट के द्वारा तो क्या सोच के की गई है कि people will take this seriously, they will not, because statement का यहां होने का तात्पर्य क्या है ये समझना हमें यहाँ पे। Statement अगर कुछ भी बोला गया है तो इस, इस वजह से बोला गया कि लोग सुनेंगे, उसको इंप्लीमेंट करेंगे, तो ये तो नहीं करेंगे वो अलग बात है, उसको बोलते हैं हम लोग इन्फेरेंस, अनुमान लगाना, मतलब कथन के बाद होता है कि लोग करेंगे कि नहीं करेंगे। लेकिन अगर हम ऐसा, हम अगर ये पॉइंट समझा रहे हैं तो मैं तो यही सोच के समझा रहा हूं ना कि आपको समझ में आ जाएगा। आप नहीं समझेंगे, आप नहीं पढ़ेंगे तो आपके ऊपर है। लेकिन अगर मैं मेहनत कर रहा हूं कि भाई आप मेंस के लिए पढ़ाई करो, मेंस के लिए पढ़ाई करो, because अब मेंस का टाइम आ रहा है तो आप मेंस के लिए तैयार हो जाओ, तो इसका मेन वजह क्या हो सकता है कि भाई मुझे लगता है कि आपको करना चाहिए, मुझे लगता है कि आप करेंगे, वो अलग बात है कि आप नहीं पढ़ेंगे तो आपके ऊपर है, वो अनुमान वाली बात हो गई। लेकिन पूर्व अनुमान, मेरा पूर्व अनुमान क्या है कि मैं अगर अभी लॉजिकल पढ़ा रहा हूँ तो फिर कोई भी लॉजिकल नहीं पढ़ा रहा, मैं पढ़ा रहा हूँ, इसका मतलब यह है कि मैं चाहता हूँ पहले से तैयार रहो आप लोग मेन्स के लिए, घर के जब भोज के टाइम में कोहड़ा नहीं रोपने का। ठीक है, चलो। सो, पहला तो बिल्कुल रॉन्ग है, कोई शक नहीं इस बात पे। सेकंड की बात करते हैं, government may be able to tap those who do not respond to the appeal. नहीं, ये गलत बात है, मतलब uh, ये तो नहीं कर पाएगी गवर्नमेंट, इसमें तो ऐसा कुछ नहीं है गवर्नमेंट इसमें कर पाएगी, एजम्पशंस नहीं है। Government may be able to tap those, नहीं, ऐसा कुछ नहीं कर पाएगी गवर्नमेंट। आगे बढ़ते हैं। सो, <clears throat> मतलब गवर्नमेंट उस पर कार्रवाई करेगी ऐसा कुछ भी नहीं है, या फिर नोटिस कर पाएगी कौन नहीं अपील को फॉलो कर रहा है, ऐसा कुछ भी नहीं है। गवर्नमेंट ने इंडिपेंडेंट अपील की है भाई आप ही के लिए है, आप पानी का सही इस्तेमाल कीजिए, वैसे वाली बात है। Government may be able to put in place alternate source of water in the event of the crisis situation. नहीं, गवर्नमेंट ने कहीं भी statement ने ऐसी बातें नहीं कही है। गवर्नमेंट का पूरा इंटेंशन ये क्लियर करना है कि भाई आप पानी का सदुपयोग कीजिए, दुरुपयोग मत कीजिए। तो थर्ड पॉइंट तो कहीं भी आपका क्लियर नहीं यहाँ पे बोल रहा है। फोर्थ कह रहा है large number of people may positively respond to the government's appeal and help tide over the crisis. Of course this is the demand of, this is the, this is the real intention of the government. This is the real intention of the government that people will take this notice or appeal in positive way. Of course, this is the um, intention why government has made this particular statement, or you can say appeal here, right?
बात समझ में आ रही है? सो <clears throat> फोर्थ कह रहा है वनली पुअर पीपल, तो एक तो वनली वर्ड यहाँ पे आ गया, वनली वर्ड आ गया तो काट दीजिए, वैसे भी आप, आपका करेक्ट हो चुका है, only D is the correct answer. So only D is an assumption, D is a proper and very good assumptions. So you will have to understand what is assumptions. Never ever try to mix the assumption with any other topic of logical reasoning, because logical reasoning जो rest of the topic हैं, चाहे वो कोर्स ऑफ एक्शन है, आर्ग्यूमेंट है, इन्फेरेंस है या फिर कुछ और भी है, कंक्लूजन है, वो सभी एक अलग चीज़ है। मतलब उसमें statement के बाद के बारे में बात करते हैं, एजम्पशंस उन सबसे थोड़ा सा परे है, उसमें statement से पहले के बारे में विचार करते हैं, इस बात को ध्यान रखिएगा प्लीज। तो fourth is the correct answer, most of the people have said, uh, D is the correct answer, very good. Okay चलो, so irrespective of like and share, कोई बात नहीं यार, लाइक शेयर के लिए मत बोलो। मैं अगर मैं चाहता तो मैं भी क्लर्क के लिए पढ़ा रहा होता आपके लिए, मतलब होता है ना क्लर्क के लिए आओ आओ इनइक्वलिटी सिलॉगिज्म कर रहे होते, नहीं नहीं ऐसा काम नहीं करना। यहाँ पे मेन सीरियस, सीरियस में काम कर रहे हैं अपन, तो लाइक और शेयर क्या है मतलब ठीक है मिलता रहेगा वो, आप तो प्यार अपना दिखाते रहते हो, मतलब ये है। अगर हाँ क्लास में पढ़ रहे हो फीस जमा कर दो, क्लास की फीस हमेशा क्या होती है, बस लाइक शेयर करना होता है और कुछ नहीं होता, ठीक है। चलो नेक्स्ट सवाल आपके पास है, आप सॉल्व करें प्लीज। ये सवाल जो है वो 2017 के S B I P O mains का सवाल है और ये भी सवाल में बोला गया है, statement आप पढ़ सकते हैं इसको, मैं छोड़ दिया हूँ थोड़ा देर के लिए आपके पास सवाल, एक बार आप देखिए सवाल का आंसर कीजिए, फिर मैं सवाल को शुरू करूंगा सॉल्व करना। जो हिंदी वाले बच्चे हैं प्लीज़ परेशान नहीं होंगे, आ, <laughs> क्योंकि आ, मैं सवाल को हिंदी में समझा रहा हूँ तो टेंशन नहीं लेने का। statement कह रहा है science is a sort of news agency comparable in the principle uh, to other news agencies. But this news agency uh, gives us information which is reliable uh, to an extraordinary high degree due to elaborate, uh, elaborate technique, due to elaborate technique of, uh, techniques of verifications and its capacity, uh, uh, capacity to survive, uh, cen-, centuries. So science should be read and, uh, with as much interest as we read news. ठीक है, बहुत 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 बढ़िया, मतलब कह सकते हैं आप यहाँ पे आ, कथन दिया गया और ये लिटरली बहुत सच, बड़ी सच्चाई है। और आज के न्यूज़ को का हालत देख के तो समझ में आता ही है कि किस तरह का न्यूज़ है आज का। और साइंस क्या है, साइंस के बारे में बता रहा है, science is a sort of news agency comparable in the principles, principle to other agencies. <clears throat> ठीक है ना, दूसरे न्यूज एजेंसी के, के प्रिंसिपल्स पे भी आप इसको कंपेयर कर सकते हैं, लेकिन वो भी एक साइंस भी क्या है, एक news, type of news agency है। But this news agency gives an information is a reliable, uh, uh, to an extraordinary high degree due to elaborate techniques of the verification.
हो क्या कंपेयर कर रहा है इसने, आप इस साइंस को इसने न्यूज एजेंसी से कंपेयर किया, न्यूज से रिलेट किया है, कंपेयर किया है। न्यूज के बारे में बोल रहा है कि भाई मसला यह है कि जो न्यूज़ होता है वहाँ तो चलिए ठीक है, वहाँ तो नॉर्मल न्यूज़ होता है, लेकिन यहाँ पे साइंस के बारे में क्या बोला जा रहा है कि साइंस जो है न्यूज़ के प्रिंसिपल पे चलता जरूर है, लेकिन लेकिन न्यूज एजेंसी जो होती हैं वो आपको इन्फॉर्मेशन देती हैं, मतलब ये नहीं, जो साइंस की जो न्यूज़ है, जो साइंस की जो न्यूज़ मिलती है वो आपको क्या है, वेरिफिकेशन के साथ आपको मिल जाती हैं। वो उसका जो रिलायबल सोर्सेस होते हैं, उसके reliable extraordinary high degree sources हैं, उसके उसके एलेबोरेशन टेक्निक जो है वो वेरिफिकेशन के, के साथ होते हैं। Capacity to survive centuries, of course उसके जो जो तथ्य होते हैं वो सेंचुरी सेंचुरी चलते रहते हैं, कोई बात नहीं है। इसलिए कह रहा है कि साइंस को आप क्या करें, उसको आप पढ़ें और बहुत ही इंटरेस्ट के साथ पढ़ें। ये है जिस तरह से हम न्यूज़ पढ़ते हैं, मसाले जो पढ़ते हैं ना, मसाले जब बोल रहा है साइंस पढ़ो। अब कह रहा है कि assumption science encourages investigation spirit, नहीं, इस पूरे ही कथन से, मतलब पूरे कथन से कहीं भी ये वाली बात नहीं समझ में आई, कहीं भी, कहीं भी नहीं कहा गया ये बात, है ना, कहीं भी ये बात नहीं कहा गया है, राइट, कहीं भी ये बात नहीं कहा गया कि साइंस जो है वो इन्वेस्टिगेशन वाली बात कहीं नहीं कहा गया है, ठीक है। तो पहला is not a true one, so the first is not true, right. Second one, people read news out of interest, नहीं, पीपल जो है, लोग जो है वो न्यूज़ uh, को इंटरेस्ट के बगैर पढ़ते हैं, ये भी गलत है आपका, दोनों ही रॉन्ग है यहाँ पे, so both are wrong here, so we need to concentrate that both both of them. वो कह रहे हैं भाई न्यूज़ में इंटरेस्ट नहीं, ऐसा नहीं बोल, उसने कहा है यहाँ पे, कहा है कि you just read science, science should be read with with interest, much interest as we read news, that means कि सेकंड इसलिए खंडन होगा सेकंड वाले का, तो will accept that both are wrong here, both do not implicit, ठीक है ना, both do not implicit. तो second, uh, first and second both are wrong here. So let's talk about the next one, ठीक है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, सही कर रहे हैं आप लोग। सोचिए, मतलब आप क्या करते हैं इस तरह के सवाल को ही पढ़ के एग्जाम में आप बौखला जाते हैं, परेशान हो जाते हैं, क्या हो रहा है यार। लेकिन अगर आप सही समझें, ठीक है, सो आगे बढ़ रहा हूं मैं, आपका नेक्स्ट सवाल लेके आ रहा हूं। और इस तरह के सवाल को ही आप पढ़ के परीक्षा में कंफ्यूज होते हैं, आप सोचते हैं कैसे करेंगे। यहाँ पे देखिए बहुत सारे लोग यहाँ पे सही आंसर कर रहे हैं, बहुत बढ़िया, very good. Let's talk about the next question. अगला सवाल कह रहा है twenty percent of all energy consumed in the country is consumed by home appliances. जैसे हम लोग सोचते हैं ना लाइट जल रहा है जलने दो यार, क्या जा रहा है, मतलब कितना ही बिजली बिल आएगा, ठीक है ना। <clears throat> और छोटे छोटे बहुत सारे उपकरण जल रहे होते थे, जलते रहते हैं। If appliances that are twice if appliances that are twice as energy efficient as those currently available are manufactured, this figure uh, will eventually be reduced uh, to about 10%. कह रहा है कि देखो ऐसा है कि अगर uh, देखा जाए तो जो हमारे घर में जो चलते हैं, जो होम अप्लायंसेस हैं, अब पूरे दुनिया में जो हमारे हमारे खास हमारी कंट्री में जो हमारे बिजली खपत होती है उसमें से 20 परसेंट जो बिजली खपत है वो खास तौर पे होम अप्लायंसेस पे है, मतलब कि टीवी, एसी, बल्ब, फ्रिज, इस सब चीज़ों पे, मतलब रेफ्रिजरेटर्स जो होते हैं सब सब पे, उस पर बीस परसेंट खर्च है। पूरे जो बिजली खर्चा है पूरे अपने कंट्री में उसकी बात कर रहा है। कह रहा है कि अगर हमारे अगर हम इससे दो पर दो अगर दोगुना एफिशिएंट अगर हम कर लेते हैं अपने इस एफिशिएंसी करते हैं energy, if appliances appliances that are twice as energy efficient as those currently they are, अगर मतलब इससे दोगुना अगर एफिशिएंट होता है, मतलब कि जो होता है five star, three star, two star AC वैसी होता है जो सब, उस तरह से बाकी चीज़ों को भी बोल रहा है कि अगर इस तरह से एफिशिएंट अगर होंगे वो लोग, मतलब कम एनर्जी खर्च करके अगर वो उतनी एनर्जी आउटपुट दे पाएंगे, अगर ऐसा होगा तो कम से कम दस परसेंट जरूर हम बचा सकते हैं, अपने अभी एनर्जी को बचा सकते हैं। ये कथन है। इस कथन का हमें पूर्व अनुमान देखना है कि आखिर एजम्पशंस क्या होगा। ये कहाँ का सवाल है? ये है IBPS PO mains 2016 का सवाल। मतलब कि सारे सवाल जो है अभी दिख रहे हैं आपको लगातार, ये सारे सवाल पिछले कुछ सवाल हमने बेसिक भी कराए, कुछ सवाल मैं आपके पेपर से उठा के लाया हूं ताकि आपको कुछ हेल्प मिल पाए। सो IBPS PO mains 2016 का सवाल है, पहला पढ़ते हैं। Home appliances uses would not increase along with the energy efficiency of the appliances. ठीक है ना। तो पहला कह रहा है कि देखो home appliances uses would not increase along with the energy efficiency of the appliances. Of course ये बात तो सही है, मतलब ऐसा ही कुछ तो कह रहा है वो भी यहाँ पे, देखिए ना क्या कहा उसने। If appliances that are uh, that are twice as energy efficient as those currently available are manufactured, this figure will eventually reduced. जाहिर सी बात है, बहुत सही बोल रहा है। तो पहला तो एक सही एजम्पशन हो सकता है, बट फिर भी आगे पढ़ते हैं अभी हम लोग, ठीक है ना, आगे पढ़ते हैं, ठीक है। Second, it would not be expensive to manufacture home appliances that are energy efficient. ये एक्सपेंस एक्सपेंसिव वाली बात कहीं भी इसमें नहीं मेंशन की गई, पैसा कितना खर्च होगा इस पे कोई चर्चा नहीं किया गया, तो बी कैंसिल आउट होगा आराम से, एकदम बिल्कुल आउट ऑफ द लीग बात कर रहा है सेकंड वाला। नेक्स्ट ही बात करते हैं। Home appliances manufacturers uh, now have the technology to produce appliances that are twice as energy efficient as those are currently available. Of course, इसके बारे में विचार करेंगे हम थोड़ा देर बाद, कंपैरिजन कर सकते हैं ए और सी में, बिकॉज हमारे पास यही पांच ऑप्शंस हैं तो हमें कंपैरिजन करना पड़ेगा, मतलब एक ही आंसर हो सकते हैं यहाँ पे। आगे बढ़ता हूं मैं, next one, the cost of energy of the consumer would rise. यहाँ पे कॉस्ट की बात बिल्कुल नहीं है, कोई इंटेंशन ऐसा हमारे कथन का नहीं है। कथन का मेन कहना है, उसका मेन फोकस है कि अगर होम अप्लायंसेस का अगर एनर्जी एफिशिएंट उसको बनाते हैं तो हमारा कम से कम दस परसेंट हमारा एनर्जी बचेगा, in the sense this will eventually reduce about the ten percent, ठीक है ना। तो वो हमारा जो जो मेन सोर्स है उसका दस परसेंट एनर्जी बच जाएगा, ऐसा कुछ कहा जा रहा है। तो अब सी को पढ़ते हैं वापस से, बोल रहा है home appliances manufacturers now have the technology To produce appliances that are twice as energy efficient as those are currently available. Uh, उनके पास है ऐसा नहीं कहा जा रहा है, अगर होता तब तो ये बात ही नहीं कर रहा होता ना। यहाँ पे मैं दोबारा इसलिए पढ़ा आपको बिकॉज यहाँ पे वही बातें कही गई हैं जो हमारे कथन में कही गई है, लेकिन मसला ये कि if appliances that are twice as energy, उसने कंडीशन बोला कि अगर ऐसा होता है तो, इसका बोलने से इसका मतलब ये नहीं कि उनके पास है, बोल रहा है now have they have, the statement जो थर्ड कह रहा है वो कह रहा है कि नाउ दे हैव, नो ऐसा कुछ भी नहीं, उनके पास है नहीं अभी, ऐसा होगा तो बेहतर होगा। Of course will go with the option number A, that is हमारे पास पहला जो है वो बिल्कुल सही है, ठीक है ना। नहीं पहला बिल्कुल क्लियर है ना, home appliances uses won't be increase, उसके जो home appliances uses won't, would not increase along with the energy efficient efficiency of the people of the appliances. देखिए मसला क्या है, पहला जो हमारे पास वो क्यों सही हो रहा है, इसमें कहा गया है कि जो लोग अगर मतलब कह रहा है कि उसका यूज थोड़ी बढ़ जाएगा, अगर एफिशिएंसी कम होगा तो लोग तो यूज कर ही रहे हैं, ऐसा नहीं कि लोग इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, लोग इस्तेमाल फुल फ्लेज कर रहे हैं। होम अप्लायंसेस हैं जो आवश्यकता की चीजें वो काम हो रही है उस पर, उस पर काम उसका इस्तेमाल कर रहे हैं लोग। ये कह रहा है कि अगर इसका मतलब ये इंटेंशन है कि भाई अगर मान लो कि एफिशिएंसी वाला आ गया, मतलब अच्छे एफिशिएंसी वाला अगर होम अप्लायंसेस आ गया तो लोग क्या करेंगे, उसका ज़्यादा इस्तेमाल करने लगेंगे। ऐसा थोड़ी है, जो इस्तेमाल होना है वो हो रहा है, बस वहां से ये होगा कि ऑफकोर्स तो हमारे पास ये क्लियर बात है, पहला बिल्कुल ट्रू है, ठीक है। सी वाले में क्या कह रहा है, सी वाले में कह रहा है कि the home appliances manufacturers now have the technology to produce appliances that are twice as energy efficient as those are currently available. नहीं, अभी उनके पास है नहीं यार, देखो उनके पास होता तो फिर ये बात कहां से होती। उनके पास बोला if appliances that are twice that, twice as energy efficient as those are currently available, तो अगर होता इसका ऐसा तब ऐसा होता, तो यहाँ पे होने या फ्यूचरिस्टिक बात की जा रही है तो उनके पास है नहीं, तो थर्ड तो बिल्कुल गलत है। यहाँ पे हम ए के साथ इसलिए जा सकते हैं बिकॉज उसने कहा है this figure will eventually be reduced about ten percent, मतलब कि लोग कह रहा है कि लोग जो बीस परसेंट जो एनर्जी कंजम्पशन है वो दस परसेंट हो सकता है अगर ऐसा होगा तो। दैट मीन्स कि home appliances uses won't not be increase, won't increase, वो सिंपल सी बात, इंक्रीज होगी तो फिर कहाँ बचेगा। उसने अगर ये दावा किया है कि this figure will eventually reduce about ten percent, मतलब बीस परसेंट जो है वो दस परसेंट में तब्दील हो जाएगा, दैट मीन्स कि यूजेस नहीं बढ़ रहे हैं उसके, तो पहला बिल्कुल एक्सेप्टेबल है, कोई इशू नहीं है, ठीक है, क्लियर है बात। I hope you are getting the idea everyone, ठीक है, वेरी गुड।
हमें इन्फर नहीं करना है Jitesh Srivastava, we need not infer the things, we need to assume the things, we need to go for the assumptions. They have said 20% से वो 10% पे आएगा। बात समझ रहे हैं बात को? यहाँ पे ये कह रहा है कि नहीं नहीं इंक्रीज नहीं होगा। ऑफकोर्स सही बात है, क्योंकि अगर इंक्रीज हो गया यूजेस तो 10-20% का 10% होगा कैसे फिर? अगर एफिशिएंसी डबल हुई है तो जाहिर सी बात है 20 का 10 हो जाएगा। इसका मतलब ये है कि होप अगर यहाँ पे इंक्रीज नहीं होगी तभी तो ऐसा हो, इंक्रीज हो गया तो फिर डबल और डबल कैंसिल हो जाएगा वहां तो, ठीक है ना। सो लास्ट वाला पॉइंट पढ़िए वहां पर ध्यान से। This figure will, will eventually be reduced about 10%, that means 20 will be converted into 10. Why? Just because efficiency is going to be double. So we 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 can accept that ना, they won't increase, simple है। आगे बढ़ते हैं। हाँ, ये है S B I, I B P S P O। इससे पहले वाला दो सवाल जो था वो एस बी आई का था, ठीक है। चलो चलो, थैंक्स लॉट। मुझे लगता है कि आपको बहुत सारी बातें समझ में आई होंगी एजम्पशन, और भी बातें करते रहेंगे अभी एजम्पशन में हम लोग। आई थिंक आज की बातें ये रखेंगे हम लोग। और जाते जाते बताता हूँ मैं अपनी बैच के बारे में। ये बैच जो आपको दिख रहा है IBPS PO का बैच है, IBPS PO या उसके ऐसे और भी जो मेंस एग्जामिनेशन होने वाले हैं उन सभी के लिए बैच होगा ये। 26 अक्टूबर से क्लास शुरू होने वाली है, 11 से 6 पीएम चलेगी ये क्लास। इसमें मेरी जो reasoning है वो यही वाला reasoning यहाँ चलने वाली है, मतलब कि champion pro batch reasoning for S IBPS PO mains and all the upcoming mains examination for this particular thing. छब्बीस से बैच स्टार्ट हो जाएगी, 2:30 से 4 चलेगी मैथ reasoning आपकी, और उसके बाद आपकी बाकी ग्यारह से छः का पूरा शेड्यूल है जिसमें आपकी बैच चलती रहेगी, ठीक है। इसके अलावा एक मेंस क्रैकर बैच भी आ गया है, तो आप उसमें भी देख लीजिएगा, बस उसमें reasoning मैं नहीं पढ़ा रहा हूँ, उसमें टीम थोड़ी चेंज है, बट हाँ ये टीम भी आपके पास एक और मेंस बैच चल रही है। बाकी ये सभी बैचेस को आप चाहे मेंस क्रैकर बैच हो चाहे ये बैच हो, इसको आप बैंक महापैक में दोनों ही बैचेस और इस तरह के तमाम बैचेस जो भी प्री मेंस जो भी बैचेस बैंक के होंगे वो तमाम बैचेज आपको यहाँ पे नजर आ जाते हैं बैंक महापैक के अंदर। सो लाइव क्लासेस यहाँ मिल जाती हैं आपको। जाहिर से बच्चे जो नए हैं उनको मालूम बताना जरूरी है, लेकिन जो बच्चे पुराने हैं उनको सब कुछ मालूम है और वो बच्चे ऑलरेडी इन्वॉल्व भी हैं उसमें। तो लाइव क्लासेस हैं, वीडियो कोर्सेज हैं, ई बुक्स हैं और टेस्ट सीरीज हैं। चारों चीज़ें जो आवश्यकता होती हैं इसकी तैयारी के दौरान वो चारों चीज़ें यहाँ पे मौजूद हैं, ठीक है। <clears throat> हाँ, महापैक में क्या होता है कि सारे के सारे यहाँ पे इन्वॉल्व होते हैं, सब कुछ इन्वॉल्व होता है, कुछ भी पूछ लीजिए। बैंक का Adda247 कुछ भी लेके आएगा, आपका इंटरव्यू तक आपको हेल्प मिलता है वहां पे, मतलब इंटरव्यू तक की चीजें आपके लेवल होंगी महापैक के अंदर। आपको प्री का पूरा मटेरियल मिलेगा, प्री, प्री की जितनी भी लेक्चर्स आएंगे सारी लेक्चर्स मिलेंगे, जितने बैचेज आएंगे सब मिलेंगे आपको। मेन से जितने बैचेज आएंगे सब मिलेंगे आपको। डिस्क्रिप्टिव के लिए जो बैच आएगी वो मिलेगी आपको, इंटरव्यू के लिए जो बैच आएगी वो सब मिलेगी, मतलब कि उसके बाद किताबें मिल जाती हैं। मतलब महापैक से बेहतर अड्डा के पास जो प्रोडक्ट है वो नहीं है, मतलब अड्डा का बेहतरीन चीज़ है वो है महापैक। तो आपको महापैक में जाके अपने आप को एनरोल करना चाहिए और उसके लिए करना क्या है और कितना डिस्काउंट मिल सकता है आपको, जो भी प्राइस आपको नजर आएगी स्टोर पे जाने के बाद, मतलब Adda247 के ऐप पे जाने के बाद, उसको देख परेशान नहीं होना है। इस डिस्काउंट का लाभ उठाना है। 72% डिस्काउंट कब मिलेगा? जब आप इस कोड का इस्तेमाल कर लेंगे। U one double eight, this is my code, you can use this code to enroll yourself in the bank Mahapack, और you can say particularly in any particular batch, that means कि चाहे वो Champion Pro बैच हो या कोई और बैच हो, ठीक है। चलिए, सो आज इतना ही रखता हूँ। Thank you so much, bye bye, take care, study well, blessings everyone. और जो बच्चे नए सब्सक्राइब कर ले, जो बच्चे पुराने हैं बने रहे मेरे साथ, आ, मतलब कि हमेशा और आगे भी बने रहे जब तक एग्जाम क्वालिफाई नहीं होता तब तक, उसके आगे नहीं बनना है, ठीक है। जल्दी से एग्जाम क्वालिफाई करो, क्वालिफाई करो, निकल लो, ठीक है। चलो बाय बाय।